हेलो फ्रेंट्स इस्टोरी इससे आपका स्वागत है और देखें दोस्तों उत्राखंड में प्रवक्ता की भरती चल रही है और इसमें आपको बता दे कि यूके पियस्सी यानी उत्राखंड लोग सेवा आयोग ने जी भिग्यान और संस्किर्थ के इंटर्व्यू की डेट घोसित कर दिया तो चलिए इसके बारे में जानते हां यहां पर दी आ गया है के इस माई 298 मिनिस आपको यहां पर इंटरिव्यू है इसमें हो गया है और देखिए यहां पर देगए उत्राखन लोग सेवा आयोग गुरुकुल कांगडी हरिद्वार और यहां पर बिग्यप्ति दिया गया सर्वोच न्याले की आउजित दिया गया यहां पर जो कि परवक्ता की भरती चाल रही इसमें दिया गया कि जी बिग्यान का है तो आरे अभियर्तियों का साख्षतकार जो है वह 21 माई 2019 मंगलवार को निर्धालत किया गया है तो देखिए दोस्तों जिसनों ने भी जिनका नाम यहां पर जी पिग्यान और संस्क्रित में आये हुआ है तो उनका जो इंट्रेव्यू है वह 21 माई 2019 को है इसमें लिया है तो चले यहां पर देख लेता है कि कि किस केस का यहां पर रिजक्ट भी हुआ यह भी हम जानेंगे तो देखें यहां पर नीचे आया था हम यहां पर देख लेते हैं इंट्रिव्यू का दिया गया है मैमू तो इसमें हम क्लिक कर लेते हैं कुरेंग का तो यहां पर संस्क्रत के लिए दिया गया है नो यहां पर दिया गया है कि कि पो कि समय को जो इंटरभूई होगा तो इस में क्या जी है इसमें आपको समस्त जो परमाण पत्र यह लेका आना पड़े Hind में देख दो यह लेकि जाना पड़ेगा इसके साथ आपको यहां पर्माणि करन प्रपत्र लेकि जाना पड़ेगा यह सब आपको लेक आने हैं हाई स्कुल की आंधालिका लेकर लेकियाना है मिट्र मेदा लिए पर पराइस्नाति यानी जो आपने PG किया वाइसका और सभी सेमेस्टर की यापको अंग ताली का लेकि आने बीएट की लेकि आनी है यदि अभीयरती सेवाय योजन में विभागया अनप सेवाय योजित हो तो अभीयरती नाम पिता के नाम में को अगर गलती है तो आपको एक राजे में सेवाय हेतु जारी किया पिछड़ा वर्ग परमाणपत्र दिनांग 26 परवेद्वार 16 से पूर्व है उन्हें नविंतम अन्य पिछड़ा वर्ग परमाणपत्र के साथ तैसील में इसासे पर परमाणपत उपलप्त करना होगा तो यह भी आपको लेना है अगर कि आप तो इस प्रकार से यह दिया गया है यह सब डूकुमेंट लेकर कि आपको जाना है इसके साथ आपको दिखा जिते कि यह पडर पत्र कैसा तो आते हैं यहां पर फटर्ड पॉंट पर यहां पी दे गया ऑर इंट्रीवू उन पांपर देख loaded के ऊडिए यह तो देखे जो इंट्राविव प्रोग्रां में इसमें अगर हम देखें गिस संस्क्राइब में जो टोटल जो पद थे वह बारा पद थे जिसमें से स्ट की दो पद हैं और अन्रिजर्व की आठ पद हैं तो इसमें देखिए कितना अभिरत्यों का सेलेक्शन हुआ है तो आठ पदों के लिए आप दे सकते हैं और इसमें इंटर्वियों में 36-37 से आपको बताते हैं कि यहां पर सेलेक्ट होंगे और उसको यहां पर बाहर कर दी जाएगा तो इस परकार से जो यहां पर जिना भीड़ते उन्हें क्वालिफाई किया हुआ है उनके यहां पर रोल लंबर आए हुए हैं और आप लोगों को पूरह यहां पर दिया गया इसके बारे में इसमें दिया गया कि साड़े नौव बज़े से और दूतिय सतर जो है वो साड़े बारा बज़े प्याराम होगा तो आपको अपने सभी डोकॉमेंट लेकर कि यहां पर उपस्तित होना है अब देख लात है हम यहां पर रिक्वा आधिवांचित तालिका वांचित तो इस प्रकार से यह तो अपना नाम देख लें अगर किसी कहां पर नाम है तो आप देखले आप दियाएगा जो उक्त तालिका में अंकित अभिो थिके और अबिलीकों की सौघाषत अभी प्रसुत्ना की जाने की दसा में अभ idols jakा सम्राइगा तो देखे दो इस प्रकार से नाम दे गाए और अभी वह आपके से मोखा है अगर आपक पास डोकॉमेंट है और अगर नहीं दिए तो 18 हमाई तक आप इसको देदें अगर आप 18 महीं तक अपने document उप्लबने करवाते हैं तो आपका नाम हटा जे जाएगा इसके बाद देखे दोस्तों यह यहाँ पर है click here to interview प्रपत्र तो आपको यही भर के ले जाना है तो देखे यह form है इसको आप ढंक से download कर लें यहाँ से option side में दिया गया है यहाँ पर आपको पूड़ो चिपकानी है आपको अपना रोड लंबर पद नाम जिससे आपने भरता पिग्या पन संक्या दिनांक अभरती का नाम जरमति थी लिंग यहाँ पर देगा प्रती कि पिता पती का नाम पता दिया गया व्य भार पता इस्ताई पता पॉड़ाई ओर कि दिया अपर तो देख सकते हैं आप इस परकार से यह form है इसको पूरा फिल अप करके और आपको भर करके यहाँ पर जमा करना है इसके साथ यहाँ पर प्रमानिकर प्रपत्र भी है तो इसको भी आपको भरना है देख सकते हैं आप यही हो form है इसको भर करके यह आपको लेकी जाना है इसको बार करके और अपने साथ इंटर्व्यू के लिए ले जाएं तो आप देश सकते हैं यहां पर बयों का जी विघ्यान के लिए यहां पर आया हुग है तो इसमें आपको इस सब इस सब आपको लेकि जाना है तो इसके बाद हम देख लेते हैं यहां पर इंटर्व्यू प्रोग्राम के लिए तो देखें दोस्तों यहां पर आपको बतादें कि जो महिला सीर थी जी भी जानखी इसमें किवाद दस पोश्ट थे नोकी आपको बतादें इसमें इसकी की दो थी उप Performanceी की एक थी जो तीस से बतीस यहां पर अभियरतियों का सेलेक्शन किया हुआ है कि वह 10 पोस्ट हैं तो आप लगबग यहां पर एक पोस्ट के लिए तीन अभियरतियों को चुना गया है तो जिसमें से आपको बता दें कि तीन में से एक अभियरति को अंदर के जाएगा और दो को बाहर तो आप दे सकते दस पोश्टों के लगवागे यहां पर तीस से बतीस अभीरतियों का सेलेक्शन हुआ है साथ में यहां पर फॉरा भरना आ आपको लिके आना है अछावी डुकमेंट लिकर आपको पॉह जाना है यहां पर साधे नौ बज़े और इसकी साथ यहां से पाली वाले यहां पर साड़े बाखास से अपर नौटिफ़िशन पढ़ ले कि कितने वजी क्या गया और रुक अगया परमाणपत्र लेकि जाना है तो यह सब इसे पहले संपर कर लें आप और यहाँ पर देख लें इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लिक है टूरिक्वाइड डूकुमेंट के लिए भी यहाँ आप क्लिक कर सकते है और इसमें क्या-क्या मांगा गया है बायो के लिए तो इसमें भी देखिए यहां पर कुछ अभियर्थियों का यहां पर नाम के अंसिल हुआ है जो क्वालिफाई तो हैं लेकिन की कुछ परमान पत्र अभी तक नहीं पहुंचे हैं किसी की इंट्रेमिडिट के अंक तालिका नहीं है तो किसी के पास यहां पर गेरी नहीं थे करले के पर नहीं आगे लिए नहीं देखिए हो तो यहां पर देखिए प्रव्यों के तो आप कर सकते हैं। समय रहते हैं प्रेकूर को जरूर कर लें। कि तो देखी तो इस प्रकार से दे सकते हैं आप यहाँ पर लग अलग दिन यहां पर इंटर्व्यू की डिट आ रही है और यहां फर भठी जो है वह सुरू हो गई है तो आपको बता दें एंटर्व्यू जल्दी यहां पर करवा रहे हैं और जल्दी जो है वो एक माईने के यहाँ पर target दीजा गया है एक माईने के अंदर यहाँ पर भड़ती करना जिरूरी है तो इसलिए यहाँ पर आप ने देखा हूँ कि हर सब्र कusement की जो interview जिसके जूटे थे तो उनकी यहाँ पर interview date आज चुक्षे थे झाल झाल